Hello friends, ok jobs के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका एक बार फिर स्वागत है। दोस्तों, हम राजस्थान का इतिहास और संस्कृति पढ़ रहे हैं, जिसमें हमने पहले पढ़ा था राजस्थान की मुख्य सभ्यताएं और मुख्य सभ्यताओं के बारे में हमने उनकी लोकेशन को जाना था एक एक करके। तो हमने पहले जैसे श्रीगंगानगर की लोकेशन को जाना, डिस्ट्रिक्ट वाइज हमने लोकेशन को लोकेट किया था कि कौन सी सभ्यताएं कहाँ पर है, उनको आपने अच्छे से समझा होगा, समझ भी गए होंगे। Then उसके बाद में हमने एक एक करके जो सभ्यताएं थी उनके बारे में डिटेल से पढ़ा और उनके मुख्य मुख्य बिंदुओं को जाना था। जैसे हमने कालीबंगा को देखा था कि कालीबंगा की स्थापना किसने की थी। उसके बाद में हमने देखा था गणेश्वर सभ्यता को, आहड़ सभ्यता को, बालाथल को देखा था। तो इस इस तरह से हमने लगभग मुख्य सभ्यताओं को सबको टच कर लिया था। उसके बाद में हमने जो स्टार्ट किया था राजस्थान के राजवंशों को स्टार्ट करेंगे दोस्तों। आज हम राजस्थान के जो मुख्य राजवंश है, जिनमें मुख्य राजवंशों में भी जो देखेंगे हम आज, वो देखेंगे चौहान वंश। तो अपना हेडिंग है आज का चौहान वंश। चौहान वंश, चौहान वंश। दोस्तों, चौहान वंश भारत का एक वो मुख्य वंश है जिसकी स्थाप जि, जिनका उद्भव एक माउंट आबू पर्वत पर गुरु वशिष्ठ के द्वारा किया गया था। ऐसी इसके बारे में आ, कहा जाता है कि जब भारत में या फिर जो राजा महाराजा जो जब यज्ञ करते थे, तब उनके यज्ञ को जब ये अशुद्ध कर देते थे राक्षस या फिर बाहरी शक्तियाँ, तब क्योंकि ऐसा कोई बड़ा राजा था नहीं, तो ऐसा राजपूत क्षत्रिय कोई नहीं था जो उनकी बाहरी क्षत्रियों को रोक सके। तो गुरु वशिष्ठ ने सोचा कि क्यों ना हम एक ऐसे राजवंश को बनाया जाए या ऐसी एक शक्तिशाली शासक को बनाया जाए जो बाहरी शक्तियों को रोक सके और हमारे यज्ञ को पूर्ण रूप से संपन्न होने दे, क्योंकि वह यज्ञों को अशुद्ध कर देते थे। तब इन्होंने क्या किया कि ये जो स्टोरी है दोस्तों, चंद्रबरदाई चंद्रबरदाई जो थे उन, उनकी एक स्टोरी है, उनकी एक बुक है पृथ्वीराज रासो, उसमें ऐसा कहा गया है। तो उसके उसमें कहा गया है कि चार वंश जो है भारत के, वो मुख्य वंश यहीं से आए आते हैं। और उनमें जैसे कहा जाता है पहला वंश आ जाएगा, जैसे मैं अगर एक ट्रिक के माध्यम से समझाने की कोशिश करूं आपको, तो उसमें आ जाएगा जो पिता और चाचा। जैसे कि पिता से मतलब प्रतिहार और प्रतिहार और परमार, चाचा से वही चौहान और चालुक्य। अब इसमें भी क्रम ध्यान रखने वाली जरूरत है दोस्तों कि जैसे सबसे पहले प्रतिहार आता है, उसके बाद में आ जाएगा चालुक्य वंश आ जाएगा। तो इस तरीके से ये क्रम चलता रहता है इसमें। और इनके उद्भव के और और भी साक्ष्य हैं, अलग अलग विद्वानों में अलग अलग मतभेद है। जैसे मान लो दशरथ शर्मा जो है ब्राह्मण वंश से इनको बताता है, जैसे बिजोलिया शिलालेख आता है उसमें ऐसा कहा जाता है। उसके बाद में जो फॉरेनर्स थे या कह सकते हैं बहुत सारे विद्वान जो है भंडारकर भी उनमें शामिल है हालांकि, तो वो कहते हैं विदेशी कथानक इसको बताते हैं कि विद, जो विद्वान है विदेशी उनके अनुसार ये चलते हैं, ठीक है। Then कि जैसे कर्नल टोड हो गए, वी एस स्मिथ हो गए, विलियम कुक हो गए, ये लोग क्या कहते हैं कि ये विदेशी थे, अर्थात बाहर से आए थे, यहाँ आकर के रहने लग गए, ऐसा इनका कहना है। उसके बाद में दोस्तों अगर हम डिटेल और देखें आगे तो इनको सूर्यवंशी भी कहते हैं। गौरीशंकर हीराचंद ओझा बहुत सारी किताबों का वर्णन देते हैं, जिसमें जयानक, सुरजन चरित्र की किताब, इन सबको देखा जाता है। इसके बाद में देखें तो इनको चंद्रवंशी भी कहा जाता है। शिवालिक अभिलेख है एक जिसमें, और इनको क्या कहा जाता है, इनको इंद्र के वंशज भी कहा जाता है। दोस्तों इस तरह के इनको अलग अलग स्टेट कहा जाता है, अलग अलग स्टेटमेंट दिए जाते हैं बहुत सारे विद्वान। एटलीस्ट चाहमान करके एक वंश आता है जिसी को चौहान कहते हैं, ठीक है। तो ये एक चौहानों का ब्रीफ हो गया जिसके बारे में हम पढ़ेंगे राजस्थान के मुख्य वंशों के बारे में। देन इसमें अगर आगे देखें तो इसमें मुख्य राजा जो आएगा वो वासुदेव चौहान आएंगे। वासुदेव चौहान में हम देखेंगे कि उनका आदि पुरुष था वो, और आदि पुरुष का मतलब ये था कि मूल पुरुष आदि पुरुष एक ही होता है, मूल पुरुष और आदि पुरुष एक ही होता है। तो उनका जो संस्थापक यानी कि ये कहेंगे कि एक कुल का जो देवता जो रहता है उसी तरीके से कुल का जो सबसे बड़ा जो उस कुल को स्थापित एंड चलाने वाला जो रहेगा वो आदि पुरुष आएगा दोस्तों। तो आदि पुरुष जो है वासुदेव जी आ जाते हैं। उसके बाद में इनका क्रम चलता है, दुर्लभ राज फर्स्ट आ जाते हैं, इसके बाद में और भी राजा आते हैं। तो ऐसे करके उनके क्रम को हम देखेंगे दोस्तों। पहले देखते हैं हम चौहान वंश और उनकी उत्पत्ति। तो चौहानों की उत्पत्ति के संबंध में हम देखेंगे दोस्तों। सबसे पहले तो इनकी उत्पत्ति है चौहान वंश और उत्पत्ति। तो इसमें मैंने आपको बताया कि इस, इसमें सब जो सबसे पहले आता है चंद्रबरदाई जो थे पृथ्वीराज रासो में वो बताते हैं कि अग्निकुंड से ये उत्पन्न हुए। तो, तो पहला सिद्धांत हम देखेंगे, कौन सा सिद्धांत आएगा पहला? पहला आएगा अग्निकुंड वाला। अग्निकुंड, अग्निकुंड का ये था दोस्तों अग्निकुंड का सिद्धांत। एक बार दोस्तों मैं लिख दूं फिर आपको एक एक करके समझा दूंगा। अग्निकुंड का जो सिद्धांत दिया था वो चंद्रबरदाई ने, चंद्र बरदाई चंद्रबरदाई जी जो थे इन्होंने अपनी पुस्तक पृथ्वीराज रासो में दिया था दोस्तों। पृथ्वीराज रासो, पृथ्वीराज रासो जो बुक थी चंद्रबरदाई की, उसमें ये सिद्धांत इसने दिया था। किसने दिया था ये? चंद्रबरदाई ने दिया था पृथ्वीराज रासो में। और ये कहते हैं, इंपॉर्टेंट है दोस्तों यहाँ पे, ये क्या कहते हैं, अग्निकुंड का जो सिद्धांत देते हैं, इसमें कहा जाता है कि जो ये चंद्रबरदाई है ना, जो चंद्रबरदाई है, इन्होंने माउंट आबू जो सिरोही में है अभी राजस्थान के अंदर, वहाँ पर एक यज्ञ किया था। किसने यज्ञ किया वहाँ पर? ये कहते हैं गुरु वशिष्ठ जो थे, गुरु वशिष्ठ, इनके द्वारा, गुरु वशिष्ठ के द्वारा माउंट आबू आबू पर्वत पर यज्ञ। तो गुरु वशिष्ठ के द्वारा क्या किया गया, माउंट आबू पर्वत पर यज्ञ किया गया दोस्तों। तो वो जो यज्ञ किया गया, उस यज्ञ में, यज्ञ के हवन के माध्यम से चार वंश, चार जो भारत के, भारत के ही वंश कहेंगे एक्चुअली, क्योंकि उनका रुतबा तो पूरे भारत में था, राजवंश क्षत्रिय निकल के आए, जिनमें से एक था चौहान था। और वो कौन क्षत्रिय थे, इनके बारे में देखें हम, अगर यहीं से क्रम देखेंगे हम आगे, जिनमें से मैंने आपको क्या बताया था, पापा और चच्चा, पापा और चच्चा है ना। तो देखते हैं हम पहले, सबसे पहले इनका क्रम जरूर याद रखना है, प्रतिहार। सबसे पहला जो देखेंगे हम इनमें गुर्जर प्रतिहार जिनको कहते हैं, पहला गुर्जर प्रतिहार आ जाएगा, फिर आ जाएगा परमार। ठीक है, क्रम से याद रखना है दोस्तों, बहुत बार पूछ लिया जाता है कि यज्ञ की हवन से सबसे पहले कौन सा राजवंश उत्पन्न हुआ था, तो सबसे पहला जो राजवंश उत्पन्न हुआ था वो गुर्जर प्रतिहार हुआ था, इसके बाद परमार हुआ था। फिर देखेंगे हम चालुक्य, यहाँ तक जब ये तीनों जब वंश उत्पन्न हो गए थे तब एक बात सामने आई थी कि यार इनसे भी जो राक्षस या बाहरी शक्तियां आ रही थी ना वहां से निकल के, तो उनको इनके द्वारा बचाया नहीं जा सका। जब इनके द्वारा बचाया नहीं जा सका तो फिर इन्होंने क्या किया, इन्होंने ये काम किया कि यार एक और वंश उत्पन्न करते हैं। तो जो सबसे लास्ट में जो उत्पन्न हुआ सबसे शक्तिशाली हुआ था एक्चुअली दोस्तों, इसके बाद का देखेंगे हम, ये जो इसके बाद का क्रम वंश देखते हैं तो वो आ जाएगा चौहान वंश, वो आ जाएगा चौहान वंश। अभी हम चौहान वंश के बारे में ही पढ़ेंगे दोस्तों। तो आपने देखा मैंने जो पहला वंश जो इसके बारे में बताया है, कौन सा सिद्धांत है, पहला सिद्धांत कौन सा है, अग्निकुंड का सिद्धांत है। अग्निकुंड में क्या कहा था, माउंट आबू में जो विद्वान थे चंद्रबरदाई जी जो थे, इन्होंने एक किताब लिखी पृथ्वीराज रासो, और उसमें बताया कि इनका जो उद्भव हुआ है वो किसके आधार पर हुआ है। जो उद्भव हुआ है कि गुरु वशिष्ठ ने माउंट आबू पर्वत पर यज्ञ किया था, हवन किया था और उस यज्ञ के माध्यम से चार जातियां उत्पन्न की, कह सकते हैं चार राजवंश उत्पन्न किए और उन वंश में गुर्जर प्रतिहार, परमार, चालुक्य, उसके बाद लास्ट में चौहान को, चौहानों की उत्पत्ति हुई। यानी कि किस लिए उत्पत्ति की, जब राजा राज ये जो संत थे बड़े गुरु वशिष्ठ भी एक संत थे, तो इन ये सब जब हवन करते थे तो इनके हवन को अशुद्ध कर देते थे, बाहरी शक्तियां भी कह सकते हैं, विदेशी भी कह सकते हैं, आक्रांता और भी कोई, तो उनके हिसाब से ये चीज़ें इनको बचाने के लिए इनका उद्भव किया गया, इनकी उत्पत्ति की गई थी। अब दोस्तों ये जो कथन है इनके द्वारा कहा गया है अग्निकुंड वाला, ये चीज़ देखने वाली है। किसने कहा था? चंद्रबरदाई ने दिया है। दोस्तों ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है, मिलान पूछ लिया जाता है किसने क्या कहा था। एक तो ये भी पूछा जाए, यहाँ क्वेश्चन बहुत सारे बन रहे हैं कि पृथ्वीराज पृथ्वीराज आंसू किसने लिखी? चंद्रबरदाई ने। इन्होंने कौन सा सिद्धांत दिया? अग्निकुंड। या अग्निकुंड का सिद्धांत किसने दिया? चंद्रबरदाई ने। ठीक है दोस्तों, कौन कितनी जातें उत्पन्न हुई थी? चार, गुर्जर प्रतिहार, परमार, चालुक्य और चौहान। अब दोस्तों इस इसका जो समर्थन है ना, इनका जो समर्थन है, इस अग्निकुंड के सिद्धांत का जो समर्थन करते हैं वो करते हैं एक तो एक तो कौन करते हैं? मुणहोत नैन्सी, राजस्थान के अबुफल अबुल फजल भी कहा जाता है मुहणोत नैन्सी को दोस्तों, है ना। साहित्य में हम पढ़ेंगे इनके बारे में। मुहणोत नैणसी, मुहणोत नैणसी जो है ये इनका समर्थन करते हैं, समर्थन मुहणोत नैणसी। और एक आते सूर्यमल मिश्रण, सूर्य मल मिश्रण, सूर्यमल मिश्रण या सूर्यमल मिश्रण भी कहा जाता है इनको। मिश्रण लिख दो एक, कभी कभी मिश्रण भी आ जाता है। तो इन्होंने क्या किया है, इस अग्निकुंड के सिद्धांत का समर्थन किया है। तो तीन लोग आ जाएंगे इसके समर्थन में, चंद्रबरदाई तो कहने वाले आ जाते हैं, मुहणोत नैणसी और सूर्यमल मिश्रण, है ना, ये थे। और इस अग्निकुंड के सिद्धांत से चार जातियां उत्पन्न बताई जाती है, जिनमें पहली जाति आ जाएगी यही गुज्जर प्रतिहार। बार बार मैं इसीलिए बता रहा हूं दोस्तों क्योंकि ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर चालुक्य आ जाएगा, अब फिर आ जाएगा चौहान वंश। ठीक है दोस्तों, इसके बाद आगे देखें हम तो एक दूसरा सिद्धांत आएगा और वो आएगा अपना विदेशी जाति से उत्पन्न सिद्धांत। विदेशी जाति का सिद्धांत।
विदेशी जाति का सिद्धांत। अब इसमें हम देखें विदेशी जाति के सिद्धांत में, यह सिद्धांत दोस्तों कर्नल जेम्स टॉड थे, भारत के बारे में बहुत सारा इन्होंने लिखा है। कर्नल जेम्स टॉड हो गए। कर्नल जेम्स टॉड ने एक बुक लिखी है पश्चिम भारत की यात्रा, एक तो यह है, और एक और उनकी बुक है annals and antiquities of Rajasthan, है ना, यही है वो बुक। तो इस बुक को क्या नाम से इन्होंने इनमें एक बहुत सारी और भी बुक्स इन्होंने लिखी है और भारत के बारे में अच्छे से इतिहास लिखा है इन्होंने, पूरा भारत का एक अच्छा इतिहास लिखा है और लगभग कह सकते हैं कि इन्होंने भारत के इतिहास को एक्सप्लोर किया है अच्छे से, एक वैज्ञानिक तरीके से पटल पर लाने का काम भी वैसे किया है इन्होंने। तो दोस्तों इनके इस सिद्धांत में देने वाले कौन-कौन थे, वही आ जाएंगे इसमें। एक तो आ जाएंगे हाँ colonel James Tod, colonel James Tod आ जाएंगे। दूसरे आ जाएंगे इसमें विलियम, विलियम कुक। पहले आ जाएंगे कर्नल जेम्स टॉड, फिर विलियम कुक, और तीसरे आ जाएंगे इसमें वी ए स्मिथ। आपने बहुत बार नाम सुना होगा वी ए स्मिथ। ये लोग है ना, इन्होंने कहा कि जो राजपूत है ना ये बाहर से आए, ये जो प्रति, गुर्जर प्रतिहार, चौहान, चालुक्य जो भी है, ये तीनों क्या कर, क्या है, चारों ये राजवंश है, ये बाहर से आए हैं या फिर ये विदेशी जातियों से उत्पन्न हुए हैं और भारत में यहाँ रहने की वजह से इन्होंने यहाँ के आचार विचार संस्कृति को ग्रहण कर लिया और ये यहीं के हो गए। तो ये जो कहने का जो स्टेटमेंट दिया है, किसने कहा है, स्मिथ ने कहा है, वी ए स्मिथ ने, विलियम कुक ने, कर्नल जेम्स टॉड ने। और इनका जो समर्थन करने वाले हैं ना, इनका जो समर्थन करने वाले वो कौन है, इनका जो समर्थन करने वाले हैं वो है भंडारकर साहब, डी आर भंडारकर। ठीक है दोस्तों, कौन है, डी आर भंडारकर। अब इस ये सिद्धांत भी हो गया, कितने दो सिद्धांत हो गए, एक तो अग्निकुंड का सिद्धांत हो गया, विदेशी जाति का सिद्धांत हो गया, उत्पत्ति का। अब अगर नेक्स्ट सिद्धांत देखें तो वो आ जाएगा सूर्यवंशी, जो बहुत महत्वपूर्ण है, सूर्यवंशी सिद्धांत। सूर्यवंशीय सिद्धांत। दोस्तों अब इस वक्त जब इनके बारे में अलग-अलग डिबेट चलती रहती है तो एक बहुत बड़े विद्वान है गौरीशंकर हीराचंद ओझा, वो कहते हैं कि नहीं, ये विदेशी नहीं है, ये इंडियन है, और इंडियन मतलब भारतीय है, भारतीय जातियां हैं, और भारतीय जातियां जातियों में बहुत अच्छी जातियां थी, ऐसा नहीं है। सूर्य वंश से ये बिलोंग करते हैं, और वंश जो को नाम क्या बताया इन्होंने, सूर्यवंशी बताया। और इन्होंने कहा था कि यार अगर वो उनसे तर्क मांगा गया कि क्या तर्क है फिर भाई, तो भाई गौरीशंकर हीराचंद ओझा खुद अपने आप में एक तर्क है, जब वो बोल रहे हैं तो कोई ना कोई किसी आधार पर ही बोल रहे हैं। लेकिन फिर भी आप अगर ऐसे नहीं मानते हो तो मैं देता, बताता हूँ आपको क्या बताते हैं भाई। पृथ्वीराज विजय बता देते हैं, जयचंद नयन चंद्र सूर्य की किताब बता देते हैं, फिर ये हमीर रासों के बारे में बता देते हैं कि ये जो किताबें हैं जो चौहानों की द्वारा ही लिखी गई किताबें हैं, चौहान शासकों के काल में लिखी गई किताबें हैं, ये किताबों में यही लिखा हुआ है, गौरीशंकर हीराचंद ओझा ऐसा कहते हैं। फिर तो ये सब चीज़ें स्टेटमेंट देते हैं और इसके बारे में हम देखते हैं एक बार। और इसमें इसका जो गौरीशंकर गौरीशंकर हीराचंद ओझा, अरे यार हीराचंद, गौरीशंकर हीराचंद ओझा, ये जो विद्वान हैं इन्होंने दिया कि यह सूर्यवंशीय हैं, जो है ना, ये ये क्या है, सूर्यवंशीय है। इनके बाद ये जो आधार देते हैं, अलग आधार और बताते हैं इसके, गौरीशंकर हीराचंद ओझा जो आधार देते हैं, पहला आधार बताते हैं, ये बताते हैं पृथ्वीराज विजय। दोस्तों ये आप इंपॉर्टेंट है, इनकी बुक्स भी है ये, और नाम लिखते जाइए इनका आप। पृथ्वीराज पृथ्वीराज विजय किसने लिखी थी दोस्तों बताइए कमेंट करके। पृथ्वीराज विजय, पृथ्वीराज विजय लिखी थी जयानक ने, जो किसके समकालीन था दोस्तों, पृथ्वीराज चौहान तृतीय जो थे ना, उनके राज दरबार में थे। अब जब उनके राज दरबार का आदमी अगर कुछ लिखेगा तो किसी आधार पे ही तो लिखेगा ना, ये, ये तो है नहीं कि भाई ऐसे ही लिख देगा। तो इन्होंने गौरीशंकर हीराचंद ओझा ने कहा कि यार ये जो पृथ्वीराज विजय है ना, इस किताब में देखो आप एक तो कि ये सूर्यवंशी है, ठीक है, जो अंग्रेज कह रहे थे इससे पहले colonel James Tod, William Cook, ये सब लोग जो बोल रहे थे, ये बताते हैं कि भाई विदेशी थे, लेकिन ये जब गौरीशंकर हीराचंद ओझा क्योंकि बहुत बड़े विद्वान हैं, तो इन्होंने कहा कि नहीं, पृथ्वीराज विजय जो है इसमें देख लो आप, इसके बाद हमीर रासों में देख लो, हमीर रासो देख लो आप, सुरजन चरित्र देख लो, सुरजन चरित्र, इन सब किताबों के बारे में ये अपना जो है तर्क देते हैं कि इन सब में ये उत्कीर्ण है, इसके बारे में कहा गया है दोस्तों। अब तीन वंश तो हो गए, जैसे इन्होंने क्या बता, पहला तो चंद्रबदाई ने दिया था कौन, अग्निकुंड का, उसके बाद में विदेशी का जो कर्नल जेम्स टोड आ जाते हैं उसमें सबसे पहले तो, उसके बाद में डी आर भंडारकर उसका समर्थन करते हैं। फिर आता है सूर्यवंशी, और सूर्यवंशी जो है गौरीशंकर हीराचंद ओझा आते हैं यहाँ पे, और पृथ्वीराज विजय जयानक और जो है हमीर हमीर विजय, ये सब लोग इसमें आते हैं। इसके बाद में फिर अलग जो आता है कथन वो आता है सूर्यवंशी। सूर्यवंशी होगा, चौथा आ जाएगा ब्राह्मण वंशीय। ये जो क्षत्रिय थे ये ब्राह्मण वंशीय थे। अब दोस्तों इसको कौन कहता है, इसका एक बार अभी हाल ही में जो स्कूल लेक्चरर का एग्जाम हुआ था इसमें भी, इससे पहले के कॉलेज लेक्चरर के एग्जाम में भी, और वनपाल का जो एग्जाम अभी निकला है जस्ट वन रक्षक का वनपाल का, इसमें भी ये क्वेश्चन आया हुआ है कि जो चौहान थे उनको ब्राह्मण या वत्स गोत्रीय, वत्स जो गोत्र होता है उसके वत्स गोत्रीय ब्राह्मण किस अभिलेख में कहा गया है, वो है बिजोलिया शिलालेख। और बिजोलिया कहाँ है अभी? भीलवाड़ा में। जब हम बिजोलिया किसान आंदोलन पढ़ेंगे तो वो बिजोलिया वही बिजोलिया है। तो वहाँ उस बिजोलिया का जो अभिलेख है वहाँ पर उसमें कहा गया है कि जो चौहान है ना ये वत्स गोत्र से ब्राह्मण थे। ये किस किसने किसमें कहा गया है? बिजोलिया शिलालेख में। इसी आधार पर डॉक्टर दशरथ शर्मा जो है ना वो कहते हैं कि जो चौहान है ये ब्राह्मण थे, और इनका जो समर्थन करते हैं वो गोपीनाथ शर्मा, वो भी बहुत बड़े विद्वान है अपने आप में, उनकी बहुत अच्छी किताब आती है, तो वो इनका समर्थन करते हैं। अब ये कहते हैं ब्राह्मण वंशीय थे, तो इसका जो कहने वाले डॉक्टर दशरथ शर्मा, डॉक्टर दशरथ शर्मा ने बिजोलिया शिलालेख, दोस्तों ये क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है कि किसमें ब्राह्मण जो है चौहानों को ब्राह्मण वंश से बताया गया है या वत्स गोत्र से ब्राह्मण बताया गया है, तो बिजोलिया शिलालेख में बताया गया, उसके आधार पर दशरथ शर्मा ने कहा है, जो है इसके आधार पर दशरथ शर्मा बिजोलिया शिलालेख के आधार पर के आधार पर इनको चौहानों को को क्या बताया? वत्स गो से ब्राह्मण, वत्स गोत्रीय ब्राह्मण बताया। अब किसमें बताया दोस्तों, यह भी जरूरी है। इनकी एक किताब है early Chauhan dynasty, the Chauhan, दो अर्ली चौहान डायनेस्टी एक बुक है इनकी, उसके आधार पर इसमें बताया गया है। तो ब्राह्मण वंश से किन-, किन्होंने कहा है? डॉक्टर दशरथ शर्मा ने कहा है। किस शिलालेख के आधार पर है? बिजोलिया शिलालेख। और दोस्तों एक और चीज है, बिजोलिया शिलालेख जो है कब लिखा गया था? नौ सौ तिहत्तर ईस्वी में। यह भी जरूरी है, यह भी याद करने वाली बात है। कब लिखा गया था? नौ सौ तिहत्तर ईस्वी में लिखा गया था, यानी कि काफी प्राचीन है। और उसमें आधार पर इसमें कहा गया है दशरथ शर्मा ने कि, अ, चौहान जो है वत्स गोत्रीय ब्राह्मण है, ये, ये ब्राह्मण है, वंश से संबंधित है। किसमें कहा है? इनकी जो बुक है, पुस्तक है इनकी, इनकी पुस्तक है, इधर लिख देता हूं मैं, पुस्तक का नाम इधर लिख देता हूं, the early Chauhan dynasty, the early Chauhan dynasty जो बुक है ना, ये किसकी बुक है? ये बुक है दशरथ शर्मा की किताब है, पुस्तक है उनकी, और इसमें कहा है इन्होंने वत्स गोत्रीय ब्राह्मण बताया इनको। ठीक है दोस्तों, अब इसका जो समर्थ-, समर्थन करने वाले हैं, इनका जो समर्थन करने वाले वो है डॉक्टर गोपीनाथ शर्मा। इस, इस कथन का समर्थन करने वाले कौन है? गोपीनाथ शर्मा। तो यह भी जरूरी है कि किसने कहा है, किस शिलालेख में। सबसे पहले तो बिजोलिया शिलालेख में इनको वत्स गोत्रीय ब्राह्मण कहा गया है, और वत्स गोत्रीय ब्राह्मण में जो है बिजोलिया शिलालेख जो है नौ सौ तिहत्तर ईस्वी का है। किसके, किसने कहा है? डॉक्टर दशरथ शर्मा ने अपनी पुस्तक जो है अर्ली डायनेस्टी चौहान में कहा है, और इसका समर्थन करने वाले कौन है? गोपीनाथ शर्मा। ये आपको अब तक समझ में आया होगा दोस्तों। इसके बाद में नेक्स्ट वाला जो देखते हैं अपन, आपको ये सब दोस्तों एक्चुअली रट ही सकते हैं, इनको, इनको याद करने का यही एक तरीका है। आप कैसे याद कर सकते हो? तीन चार जो इनके स्टेटमेंट, पाँच छः है वैसे ये लोग, जिनमें जैसे पहला तो आ जाएगा अग्निकुंड का। अग्निकुंड का मुझे लगता है आप सब लोगों को पता भी होना चाहिए, क्योंकि सबसे पहला जो कहा था वो चंद्रबरदाई ने पृथ्वीराज रासो में ही कहा था, और कहा था कि ये अग्निकुंड से उत्पन्न है, तो ये तो याद होना ही चाहिए आपको। ये आता भी है, बहुत बार पूछते हैं।
तो ये तो आना चाहिए। इसके बाद में आपको आना चाहिए विदेशियों से संबंधित जो कथन है वो विदेशियों वाला तो आपको वैसे ही समझ में आ जाएगा कि विदेशियों ने कहा होगा तो विदेशी हो जाता हो जाएगा, क्योंकि सभी उसको कहने वाले कौन है, विदेशी, यानी अंग्रेजी नाम है। और जब अंग्रेजी नाम आ रहे हैं उसमें इसका मतलब विदेशी हो रहा है, ठीक है। ये एक थोड़ा सा कॉमन सेंस वाली बात है, इससे यह समझ में आ जाएगा, यानी कि दो तो आपको वैसे ही आने हैं। तीसरा आप देखो, आप सबसे पहले सूर्य, सूर्य उगेगा, उसके बाद चंद्र हो जाएगा, ठीक है। सूर्य जैसे उगता है उसके बाद में चंद्रमा होता है। तो ये चीजें भी आप मैंने अभी क्या बताया आपको, सूर्यवंश बताया, ठीक है। अब देखते हैं चंद्रवंश, चंद्रवंशीय, इनको चंद्रवंशीय भी बताया गया है दोस्तों। तो चंद्रवंशीय जो बताया है किसने बताया है, एक हांसी जो हरियाणा में एक जगह है वहां एक अभिलेख मिला है, वहां हांसी अभिलेख और अचलेश्वर अभिलेख, वहां पर दो अभिलेख मिले, उन अभिलेखों के आधार पर इनको कहा गया है। तो जो पहला अभिलेख है वो है हांसी अभिलेख, हांसी अभिलेख और अचलेश्वर अभिलेख। अचलेश्वर दोस्तों कहां पर है, ये राजस्थान में अचलेश्वर अभिलेख, ठीक है दोस्तों। इनमें क्या बताया गया इनको, इनको इन, इसमें चंद्रवंशीय बताया गया है। अब आ जाएगा नेक्स्ट, जो नेक्स्ट आएगा इसमें वो क्या आएगा, इंद्रवंशीय। कितने हो गए अपने, एक तो हो गए जो है अग्निकुंड वाला हो गया अपना, सूर्यवंशीय हो गया, चंद्रवंशीय हो गया, ब्राह्मण हो गया, और यहीं पे मैं आपको करवा देता हूं इंद्रवंशीय। ये जो इंद्रवंशीय है ना, ये रायपाल का एक अभिलेख है, और रायपाल के अभिलेख में इनको क्या कहा गया है, इंद्रवंशीय बताया गया है। जो रायपाल है इसके अभिलेख में इनको क्या बताया गया है, इसमें बताया गया इनको इंद्रवंशी। रायपाल के अभिलेख का नाम है सेवाड़ी, सेवाड़ी अभिलेख।
रायपाल का सेवाड़ी अभिलेख में इसको क्या बताया गया है? इंद्रवंशीय बताया गया है दोस्तों। ये हो गया चंद्रवंशीय, और चंद्रवंशीय का इन्होंने बताया था। और इसके बाद इससे पहले हमने ब्राह्मण वंश बताया था, और तो ब्राह्मण वंश को गोपीनाथ शर्मा ने और कायम खान रासो जो थे उन्होंने इसका समर्थन किया था। और फिर विदेशी हमने पढ़ा था, हमने इसका पढ़ा था। पूरे वंश एक एक करके हमने तीनों चारों वंशों के बारे में जाना कि चौहान कहाँ से उत्पत्ति होती, कैसे उत्पत्ति उत्पन्न होता है। अब दोस्तों इसके बारे में अगर देखें तो ये हो गई इनकी उत्पत्ति। एक मिनट थोड़ा सा देखते हैं, तो देखते रहे दोस्तों। इसके बाद में हम चौहान वंशों की डायनेस्टी के बारे में क्रम से हम देखते जाएंगे। Thank you.